Hello students, myself Pankaj Gupta from S B R L academy. और आज आपका रैशनल नंबर वाला चैप्टर तो क्लोज हो गया और नेक्स्ट चैप्टर जो है वो है linear equation in one variable. तो फर्स्ट चैप्टर ख़त्म हो गया, उसका एक असाइनमेंट मैं कल डाल दूँगा, आप उस असाइनमेंट को करके दें मुझे। और उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो है मैं वो एक्सप्लेन करना शुरू कर रहा हूँ, linear equation in very one variable. अच्छा, ईडेक के अंदर जो प्रोसेस है हम उसी से चलेंगे। पहले हम इसका कॉमिक पोर्शन करेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद हम linear equation in one variable पर, पर भी पर भी बात करेंगे। तो पहले है इसका कॉमिक पोर्शन, तो मैं इस कॉमिक पोर्शन को एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसके बेसिस पे आपको स्टूडेंट कमेंट लिखना है। स्टूडेंट कमेंट वो पोर्शन है जिसमें आप पहले कॉमिक पोर्शन को अच्छे से रीड करोगे, अच्छे से पढ़ोगे, उसका वो मीनिंग आउट करोगे सही से, और फिर उसके बाद आप यहाँ पर एक कमेंट जो आपके दिमाग में आए वो आप यहाँ पर लिखेंगे। तो ये जो स्टूडेंट कमेंट है वो आप असाइनमेंट में मैं फिर से लिख दूंगा, जैसे कि प्रीवियस चैप्टर में किया था इसी तरह से इसमें स्टूडेंट कमेंट लिखेंगे। और एक चैलेंज पावर पोर्शन है, चैलेंज, इस चैलेंज पोर्शन में जो भी क्वेश्चन दिया होगा उसे आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो पहले हम इसे एक्सप्लेन करते हैं। The latest computer game is a huge hit among teenagers. तो जो लेटेस्ट कंप्यूटर गेम, जो लेटेस्ट कंप्यूटर गेम आता है वो एक ह्यूज हिट होता है अमंग टीनेजर्स के। टीनेजर्स, टीनेजर्स जो हैं वो यंग यंगस्टर्स हमारे, जो उनको आ, गेम्स का बहुत शौक़ है, तो गेम्स अगर कोई लेटेस्ट गेम आ जाता है तो उसको, उसके लिए वो बहुत क्यूरियस रहते हैं, बहुत परेशान रहते हैं कि भाई हमें वो गेम पहले सबसे पहले लेना है। They are, they are making beeline for purchasing the game. और वो बी लाइन का मतलब होता है एक सीधी लाइन बनाना, बहुत लंबी लाइन लगा देना किसी चीज़ के लिए, लाइन लगा के ख़रीदना, यानी हम आ, मतलब इतनी ज़्यादा उसकी डिमांड होती है कि बस वो उसके लिए बहुत ईगर रहते हैं कि बस हमें कैसे भी करके वो गेम मिल जाए। आ, अब ये जो एलियंस की कन्वर्सेशन है इसको देखते हैं। Have you played the latest computer game? क्या तुमने जो लेटेस्ट कंप्यूटर गेम है वो सीखा है? तो सेकंड वन, सेकंड वाला जो एलियन है वो बोलता है यस I have, मैं खेल चुका हूँ। It has excellent graphics and is quite challenging. और ये बहुत अच्छे ग्राफिक्स हैं, मैं खेल चुका हूँ, इसके ग्राफिक्स बहुत कमाल के हैं और उसके अलावा ये बहुत चैलेंजिंग भी है, मतलब मुझे इसमें एक्साइटमेंट हो रही है इसको खेल के। आई ऑलवेज वॉन्डर, तो फर्स्ट वन फिर से कहता है कि I always wonder how innovative the computer games have become, कितने इनोवेटिव, कितने नए आइडियाज़ के साथ में, कितने कमाल के हैं नए कंप्यूटर गेम्स जो हैं बन गए हैं। How can a computer accurately calculate and counter the opponent's move, और कंप्यूटर किस तरह से बड़े एक्यूरेसी से गेम को खेल लेता है, प्ले कर लेता है, और अपोनेंट के मूव को, को का आंसर भी उस मूव के बदले अपोनेंट्स का मूव का जो रिप्लाई है वो भी बड़े अच्छे से दे लेता है। ठीक है, तो ये बहुत उसको आश्चर्य हो रहा है, बहुत सरप्राइज्ड है कि कैसे कंप्यूटर ऐसा कर पाता है। आंसर इसका वो देता है second one, I think it is not the computer. वो कहता है नहीं नहीं ये कंप्यूटर नहीं है, it but the people behind, behind it who program the game. ये कंप्यूटर नहीं करता है, ये कौन करता है? जो लोग उसे प्रोग्राम करते हैं, उस प्रोग्राम को बनाते हैं, उस कंप्यूटर प्रोग्राम को। क्योंकि हम जानते हैं कि कंप्यूटर के अंदर जितनी भी फाइल्स या जितने भी फंक्शंस होते हैं उनके पीछे एक प्रोग्राम बनाया जाता है उसका। उस प्रोग्राम को बनाने वाले उसके अंदर स्पेशल चीज़ें डालते हैं। तो गेम को जिसने प्रोग्राम किया वो प्रोग्रामर का आइडिया होता है कि इसको किस तरीके से गेम को मेंटेन किया जाए। ठीक है, और उसमें हर चीज़, हर मूव जो अगर आप कंप्यूटर के साथ उस गेम के अंदर बिज़ी हैं खेलने में, तो जो मूव आप उसमें जो भी मूव आप लेते हैं कंप्यूटर के अंदर, जो स्टेप आप लेते हैं कि हमें ये करना चाहिए, तो कंप्यूटर को वो पहले से ऑलरेडी उसके अंदर प्लान्ड होता है कि हाँ अगर आप ऐसा करेंगे तो कंप्यूटर में ऐसा होगा। ठीक है, तो ये सारा प्लान्ड है और इसी को कहते हैं प्रोग्राम करना। ठीक है, तो इस तरह से कंप्यूटर में सारे मूव्स होते हैं। अब देखो जो इन्फॉर्मेशन है वो, a game programmer predicts all the possible moves of a player. यानी जो प्रोग्रामर है वो पहले से ये प्रिडिक्ट कर लेता है, वो पहले से ये मान के चलता है, वो ये सारे वे आउट्स जितने भी उसको खेलने के तरीके हो सकते हैं वो सारे पहले से ही आ, सोच लेता है और उन मूव्स के अगेंस्ट कंप्यूटर का मूव क्या होना चाहिए वो भी प्लान कर लेता है उसके अंदर। And then programs the game, और फिर उसको उसी के अकॉर्डिंगली उसको प्रोग्राम करता है। In a game there are some fixed quantities and some varying quantities. तो अब आप देखिए कि कंप्यूटर जो ग्राफिक्स होती हैं और जो कंप्यूटर मॉनिटर पे दिखता है आपको, उसमें कुछ चीज़ें आपको मूविंग दिखती हैं, कुछ चीज़ें जो हैं वो फिक्स रहती हैं, कुछ चीज़ें फिक्स रहती हैं। तो ये बिल्कुल इसी तरीके से है कि जैसे कुछ क्वांटिटीज़ जो हैं वो कांस्टेंट रहती हैं, उनकी वैल्यू सेम रहती है, और कुछ वेरिएबल्स होते हैं जिनकी जिनका नंबर बदलता रहता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे in case of algebraic expression constant और वेरिएबल होते हैं। कांस्टेंट वो होते हैं जिनकी वैल्यू चेंज नहीं होती, और जो वेरिएबल्स हैं उनकी वैल्यू चेंज होती रहती है, ठीक है। इसी तरह से दो तरह की क्वांटिटीज़ आप उसके अंदर भी फील कर सकते हैं कंप्यूटर गेम के अंदर कि कुछ चीज़ें ऐसी जो बदलती रहती हैं और कुछ चीज़ें ऐसी जो फिक्स रहती हैं। तो ये हमारा कॉमिक पोर्शन है। इस कॉमिक पोर्शन के बेसिस पे आपको स्टूडेंट कमेंट लिखना है, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट कर दिया एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का मतलब है कि एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कांस्टेंट और वेरिएबल्स यूज किए गए हों, कांस्टेंट और वेरिएबल को मिला के जो एक्सप्रेशन बनता है, बिल्कुल सेम एज जैसे प्रोग्राम बनता है जिसमें कुछ चीज़ें वेरिएबल होती हैं कुछ कांस्टेंट होती हैं, ऐसे ही एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन भी बिल्कुल इसी तरह होता है कि उसमें दो तरह की थिंग्स इन्वॉल्व होती हैं, एक तो कांस्टेंट और एक वेरिएबल। अब हम आएँगे linear equation पर, linear equation in one variable, ठीक है। तो अभी आपको करना क्या है कि स्टूडेंट कमेंट लिखना है और उसके बाद चैलेंज पोर्शन करना है। तो स्टूडेंट कमेंट आप अपने आप लिखेंगे, जो भी आप इसको दो चार पाँच बार पढ़िए, कॉमिक पोर्शन को दो तीन चार बार पाँच बार पढ़िए, जो मैं बता रहा हूँ उसको आप वीडियो को बार बार चला के समझने की कोशिश कीजिए और उसके बाद जो आपके दिमाग में पहले आता है आप स्टूडेंट कमेंट में लिखेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये जो चैलेंज पोर्शन है इनके इसके अंदर दो चीज़ें दी हैं, एक मैं बता देता हूँ, एक आप अपने आप करिएगा। Fill in the boxes with appropriate mathematical symbols to make the expression true. इस एक्सप्रेशन में जो सिंबल्स, जो भी आप मैथमेटिकल सिंबल्स यूज़ करना चाहें वो करके आपको इसको पूरे सिंबल को बना, इसको बनाना है। अब आप देखिए एक फोर है, फिर, फिर स्पेस है यानी ब्लॉक है खाली, फिर वन है, फिर ब्लॉक है, फिर थ्री है, फिर इज इक्वल टू सेवन। तो अगर हम फर्स्ट ब्लॉक में मल्टीप्लाई का साइन डाल दें तो फोर इंटू वन और सेकंड ब्लॉक में प्लस का साइन डाल दें तो four into one plus three is equal to seven हो जाएगा। It means four into one कितना हुआ फोर और plus three, four plus three हो गया सेवन, तो seven is equal to seven. तो इस तरह से ये बिल्कुल सही हो जाएगा, अप्रोप्रिएट मैथमेटिकल अप्रोप्रिएट इक्वेशन बन जाएगी, ये बिल्कुल सेटिस्फाई रहेगा, क्योंकि हम जब इस तरह के एक्सप्रेस इस तरह की इक्वेशन लिखते हैं तो उसके दोनों साइड की वैल्यू सेम आनी चाहिए, ठीक है। वो हमें दिख रही है इसके अंदर। अगर हम यहाँ four into one plus three कर देते हैं और जो नेक्स्ट है उसको आप पढ़ेंगे और आप उसे करने की कोशिश करेंगे और प्रॉब्लम के केस में आप मुझसे मुझे डाउट्स में लिख के भेजिए कि नहीं हमें क्लियर हुआ तो हम दूसरा भी करा देंगे, ठीक है। और उसके बाद एक्सप्लोरेशन जोन आती है, इसके अंदर क्या है, solving equation having variable on one side, ठीक है। तो अब ये जो solving equation having variable on one side, इसके अंदर सबसे पहले आएगा कि इक्वेशन क्या होती है, फिर आएगा linear equation क्या होती है, और फिर तीसरा आएगा linear equation in one variable क्या होती है। इक्वेशन का मतलब क्या हुआ, इक्वेशन का मतलब हुआ कि उसके दो पार्ट हो गए। इक्वेशन का मतलब हुआ a mathematical statement which states the equality of two expressions is known as an equation. Equation का मतलब है इक्वालिटी ऑफ टू एक्सप्रेशंस, यानी जो इक्वल का साइन है उसके लेफ्ट साइड का expression should be equal to right side का एक्सप्रेशन, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे एक्सप्रेशन, ठीक है, इक्वेशन। इसको क्या बोलेंगे हम? बोलेंगे इसे इक्वेशन। और अगर इक्वेशन में को कहेंगे Linear equation, तो Linear equation कुछ इस तरह से होती है, जैसे आप देखें इस ग्राफ के अंदर x plus y is equal to five, ये Linear equation है। क्यों Linear equation है? एक तो बात यह है कि इसमें वेरिएबल की पावर वन रहती है, वेरिएबल की पावर वन से ज़्यादा नहीं होती। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप x plus, मैं इसको ब्रीफ में आप केवल समझ लें, इसमें ज़्यादा चीज़ें बस केवल इतना समझ लें कि x plus y is equal to five है। अगर इसमें आप x की वैल्यू वन रखेंगे तो y की वैल्यू इसके अंदर फोर आ जाएगी, ठीक है। फिर x की वैल्यू टू रखेंगे तो y की वैल्यू टू आ जाएगी। इस तरह से फिर x की वैल्यू थ्री रखेंगे तो y की वैल्यू टू आ जाएगी। आप इससे दोनों की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं और उन वैल्यूज़ को इस प्लॉट, इस ग्राफ के ऊपर अगर प्लॉट करेंगे, ठीक है, तो ग्राफ के ऊपर प्लॉट करने पर आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी, स्ट्रेट लाइन। और लीनियर मीन्स एक्चुअली क्या होता है? लाइन होता है, लाइन, ठीक है, straight line. Linear means line, straight line. और Linear equation का मतलब हुआ कि वो इक्वेशन जिसका कर्व स्ट्रेट लाइन आएगा, समझ गए, जिसको आप ग्राफ पर प्लॉट करेंगे तो you always get a straight line, right. तो ये Linear equation होती है। और फिर आता है linear equation in one variable. One variable का मतलब हुआ कि जिस इक्वेशन में केवल एक ही वेरिएबल यूज किया गया हो। जैसे हमने x plus one is equal to three लिख दिया, तो इसमें कितने वेरिएबल हैं? केवल x है, x ही तो यूज किया गया है। तो किसी में पूरी इक्वेशन में x use किया गया हो, किसी में पूरी इक्वेशन में y use किया गया हो, तो हम कहेंगे कि ये linear equation in one variable है और x की पावर वन ही होगी, जो भी वेरिएबल है उसकी पावर भी वन ही होगी, ठीक है। तो ये हो गया linear equation in one variable. और अब इसमें करते ये देखिए आप, a linear equation in one variable can be written in the standard form as ax plus b is equal to 0, where a and b are rational numbers and a should not be 0, ठीक है। A 0 नहीं होगा क्योंकि x की कुछ तो वैल्यू होनी चाहिए और x की पावर वन होती है और a और b क्या है, रैशनल नंबर्स हैं। तब इस इक्वेशन को क्या कहेंगे हम, Linear equation. अब Linear equation को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, एक है ट्रायल एंड एरर मेथड और दूसरा है इक्विवेलेंट इक्वेशन मेथड। तो मैं इनके एग्जाम्पल्स आपको बोर्ड पे समझा दूँगा, तब तक आप इसको एक बार इंट्रोडक्शन को थोड़ा सा रीड कर लीजिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको, इसके मेथड्स के बारे में बात करूँगा, इसको मैं एग्जांपल देके क्लियर कर दूँगा, ठीक है। और बाकी असाइनमेंट को आप फटाफट भेजिए।